Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा यहाँ पर विज्ञान क्लास सिक्स की worksheet 30 है, उनतीस तारीख की लास्ट है सिक्स क्लास की है। हिंदी और इंग्लिश दोनों की वर्कशीट्स आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, क्लास सिक्स की प्लेलिस्ट में। पौधों को जानिए, तो भाई सिंपल सा उन्होंने बात बताया कि बारिश से पौधा नीचे गिरता है और पौधे की जड़ें उस जल को अवशोषित कर लेती हैं, फिर वह पानी रसारोहण से पत्तियों तक पहुंचता है और पत्तियों से थोड़ा थोड़ा वह वाष्पित हो जाता है और वह वातावरण में चला जाता है। वाष्पोत्सर्जन इसी को कहते हैं कि पौधों के वायवीय भागों से, पत्तियों से पानी या जलों की बूंदों का वाष्प होना से पौधों को नुकसान होता है और यह स्टोमेटा के द्वारा होता है। चित्र को देखिए और उत्तर लिखिए, पत्तियां क्या कार्य करती हैं? तो भाई पत्तियां दो कार्य करती हैं। पत्तियां एक तो करती हैं वाष्पोत्सर्जन और दूसरा करती हैं प्रकाश संश्लेषण। तो इसका उत्तर आप कुछ ऐसे लिख सकते हैं कि पत्तियां पत्तियां वाष्पोत्सर्जन तथा फिर आप लिख सकते हैं प्रकाश संश्लेषण करती हैं, करती हैं। तो ये दो कार्य करती हैं, वाष्पोत्सर्जन तथा प्रकाश संश्लेषण। पौधा भोजन कैसे बनाता है? पौधा अपना भोजन पत्तियों में बनाता है क्योंकि वे अपना भोजन मिट्टी या पानी से नहीं ले पाते हैं। पत्तियां पौधे के लिए भोजन बना पाती हैं क्योंकि वे हरी होती हैं। पत्ती में क्लोरोफिल नामक हरा वर्णक होता है। पत्ती सूर्य के प्रकाश, पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफिल की उपस्थिति में अपना भोजन बनाती हैं। पौधों द्वारा भोजन बनाने की इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं, जिसमें उसे क्या चाहिए? कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, सूर्य का प्रकाश चाहिए, ऑक्सीजन वो बाहर छोड़ देगा और पानी चाहिए। ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है तो यह असत्य है। पौधों को मिट्टी से भोजन मिलता है, यह भी असत्य है। पौधे अपनी हरी पत्तियों में भोजन बनाते हैं, यह सत्य है। प्रकाश संश्लेषण के सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है, यह भी सत्य है। पौधे को सूर्य से भोजन मिलता है, यह असत्य है। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel.